हलो स्टुडेंट्स मैं स्वेराज आपकी इंग्लिश मेंटर होप यू ओल और फाइन एंड हेल्दी एट यूर हॉम डियर स्टुडेंट्स आज का हमारा टोपिक है आर्टिकल्स यानि की यूज ओफ ए एंड एंदा स्टुडेंट्स ये एक बहुत ही इंपोर्टन टोपिक है क्योंकि ये प्राइमरी क्लासिस से लेकर हायर क्लासिस तक लगबख सभी क्लासिस के स्लेबस का हिस्सा है लेकिन खास बात ये है कि आज हम इसको एक नए स्टाइल से करेंगे क्योंकि मैं इसे एक story format देने वाली हूँ ताकि ये आपको एक story की तरह ही entertaining भी लगे और आपकी मन में हमेशा के लिए बस जाए तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नए format की तरफ और सुनते हैं article की कहानी article की ही जुबानी I am article, मैं article हूँ These are my three lovely kids ये मेरे तीन प्यारी बच्चे हैं A, N and The We are determiners as we determine the noun we are used for हम determiners हैं क्योंकि हम उन nouns को determine करते हैं जिस noun के लिए हमें प्रयोग किया जाता है Used for the nouns only हम केवल और केवल nouns के लिए ही प्रयोग होते हैं For example, a boy, an egg, the Indian railways A girl, an umbrella, the earth These are examples of A, N and The यहां पर article कहना चाता है कि article के तीन प्यारे बच्चे हैं यानि कि उसके तीन ही मुख्य पार्ट है A, N and The और articles को determiners कहा जाता है Determiners adjective का एक पार्ट होता है Adjectives वो words होते हैं जो noun या pronoun को qualify करते हैं उनकी विशेश्था को बताते हैं Articles adjective का काम करते हैं क्योंकि वो nouns को determine करते हैं वो वाक्य में केवल और केवल noun से पहले noun के लिए ही प्रियोग किये जाते हैं वो या तो noun की singularity बताने के लिए प्रियोग होते हैं या फिर वो noun की speciality बताने के लिए यानि की special nouns के साथ ही प्रियोग किये जाते हैं और article अपने कहने को continue रखते हुए बताता है कि मेरी दो जुरुआ बेटिया है and is smart son और एक smart बेटा है अब बेटियों को उसने जुरुआ कहा है और इन बेटियों का नाम रखा है indefinite articles और इसने बेटे का नाम रखा है definite article बेटियां दोनों जुरुआ है और वो दोनों है a और n और बेटा है the और all the three are dedicated to the community noun और article कहता है ये तीनों के तीनों noun community को dedicated है यानि समर्पित है we have some special functions और हमारे कुछ खास functions है अब आगे बढ़ने से पहले हम नजर डालते हैं अपने alphabet पर यहाँ पर आपके सामने सभी के सभी 26 letters है इन में से कुछ letters red हैं और बाकी सभी black हैं और जो letter red हैं यानि की a, e, i, o and u ये पांचों के पांचों letters vowel sounds है and rest of the letters are consonant sounds all the other except a, e, i, o, u यानि की इन पांचों letter को छोड़कर बाकी सभी के सभी letters consonant sounds है अब खास बात क्या है ए आर्टिकल ए आर्टिकल is friend of the words with consonant sounds इसमें से ए आर्टिकल यानि की जब हम articles को use करते हैं a, an and the इन में से ए आर्टिकल उन words का friend होता है उन words के साथ रहता है जो consonant sounds से शुरू होते हैं an article an article is friend of the words with vowel sounds यानि की ए आर्टिकल का प्रियोग उन words के साथ उन nouns के साथ किया जाता है जो vowel sounds से begin होते हैं and what about the the article it stands with the unique and specific things ये unique और special thing के साथ stand लेता है उनी के साथ ये हमेशा बना रहता है तो आईए अब आगे भड़ते हैं लेकिन indefinite articles और definite article के बीच के अंतर को जानने से पहले आईए हम जानते हैं कि indefinite article A और N दोनों का प्रियोग कहा होता है अब A और N को हमने जुरुआ बहने कहा लेकिन हर जुरुआ बहनों के तरह इन में भी कुछ अंतर है दोनों में बहुत समानता है लेकिन फिर भी अंतर है समानता ये है कि दोनों का function सेम है और function क्या है कि दोनों ही single, common, countable nouns के लिए प्रियोग होती है यानि कि दोनों का प्रियोग उन nouns के पहले किया जाता है जो common होती है, countable होती है और single होती है लेकिन फिर भी अंतर क्या है? चलिए देखते हैं A is used before single countable common nouns that begins with consonant sound Yes, अंतर ये है कि उस single countable common noun के आगे परियोग होती है जो की consonant दुवनी से शुरू होते हैं जैसे pen, हम pen को देखते हैं यहाँ पे pen single है, common है, countable noun है boy, boy भी common है, single है, countable है लेकिन pen का initial sound देखिए P, boy का initial sound देखिए B यानि कि प और ब ये दोनों ही हमारे हिंदी की वेंजन्धवनिया हैं तो ये दोनों ही शब्द वेंजन्धवनी से शुरू हो रहे हैं इसलिए दोनों के आगे अगर हमें article की choice करनी हैं तो हम A article का प्रियोग करेंगे अब N को देखते हैं यानि कि जो शब्द वनी से शुरू होते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि पाँच वोवल लेटर्स होते हैं यानि कि वो शब्द जो दिखने में तो वोवल लेटर से शुरू होते हैं लेकिन जब हम उन्हें प्रनाउस करते हैं तो वो consonant ध्वनी प्रोड्यूस करते हैं उन सभी के आगे भी A article का प्रियोग होगा उधारन के लिए यूनिवासिटी वन आइड बैगर अब यूनिवासिटी यू वन आइड बैगर ओ लेटर को देखिए यू ओ दोनों ही वोवर लेटर्स है लेकिन जब हम इन शब्दों को प्रनाउस करते हैं तो यूनिवासिटी ये ये हिंदी की ये ध्वनी को प्रोड्यूस करते हैं जो की एक वियनजन ध्वनी है सेम इन दा केस ओफ वन आइड बैगर वन व ये ध्वनी से शुरू होता है जो की एक वियनजन ध्वनी है इसलिए इन दोनों के आगे ही ए अर्टिकल का प्रियूग होगा यानि की वो शब्द जो दिखने में वोवल लेटर हो लेकिन ध्वनी वियनजन की देते हो तो भी हम उनकी आगे ए आर्टिकल का प्रड्यूस करते हैं वोवल साउंड्स यानि की सुवर्ध्वनिया जैसे N M LA M LA M एक कॉंसोनेंट लैटर है लेकि हम एबरिवेशन को ध्यान से पढ़ेंगे क्योंकि वह सभी हो सकता है कि आपके consonant letter से बनती हो हम उन्हें प्रणाउंस करेंगे प्रणाउंस करने पर यदि हमें वोवल ध्वनी मिलती है सुवर ध्वनी मिलती है तो हम उसके आगे एन आर्टिकल का प्रियोग करेंगे नेक्स्ट ओनेस्ट एन ओनेस्ट मैन इसमें H silent होता है O ध्वनी से शब्द शुरू होता है तो ये एक सुवर ध्वनी है इसके लिए भी हम इसके आगे एन आर्टिकल का प्रियोग करेंगे अगेन M A विकल वैसे ही जैसे मैंने आपको पहले बताया कि M को बोलते से में शुरूवात सुवर ध्वनी से होती है इसलिए हम इसके आगे N आर्टिकल का प्रियोग करेंगे A और N के बीच के डाउट को अच्छे से क्लियर करने के लिए आईए हम करते हैं कुछ एक्सेसाइजिस एक्जाम्पल नुमबर वन अब यहाँ पर हमें आर्टिकल A और N का प्रियोग करना है इधर A और N लेट सी हमें गुड से पहले आर्टिकल को लगाना है तो हमें गुड की इनिशिल साउंड को देखना होगा अगर हम इसको प्रनाउंस करते हैं तो यह आता है ग एक वियंजन साउंड वियंजन ध्वनी इसलिए हम इसके आगे A आर्टिकल का प्रियोग करेंगे हमें इन्टेलिजन से पहले आर्टिकल का प्रियोग करना है इसलिए हम इन्टेलिजन के इनिशिल साउंड को नोटिस करेंगे इन्टेलिजन इ यहाँ पर आई एक वोवल लेटर है, साथ में यह E सुवर्ध्ध्वनी को प्रोड्यूस कर रहा है, इसलिए हम इसके आगे E के according N आर्टिकल का प्रियोग करेंगे तो बच्चो अब बताईए, गुड के आगे किस आर्टिकल का प्रियोग होगा, A और N आप कहना चाते हैं A, तो आप गलत है, गुड, इक्जेक्टली उपर भी गुड था, नीचे भी गुड है, उपर ए आर्टिकल आया था और यहाँ पर किसी भी आर्टिकल का प्रियोग नहीं होगा, अब मैं यहाँ पर आपको यह बात अच्छे से क्लियर कर दूँ कि गुड, यह अजेक्टिव है, अकेले अजेक्टिव के आगे किसी भी आर्टिकल का प्रियोग नहीं होता है, अगर अजेक्टिव अपने साथ एक नाउन को केरी कर रहा है, जैसे गुड बॉई, गुड गर्ड, गुड कंसेप्ट, तभी हम उसके आगे आर्टिकल का प्रियोग करें Next, His mother is MA, MA, जैसा कि मैंने आपको बताया था, जितनी भी abbreviation हमें भी लेगी, उन abbreviations को हमें बोल कर देखना है, जब हम first letter को pronounce करेंगे, अगर vengeance धुआनी है तो A article का प्रियोग होगा, और अगर swear धुआनी निकलती है, तो हम N article का प्रियोग करेंगे, तो यहाँ पे N article, Next, His father is – MLA, again N MLA, जितनी भी abbreviations है, जो F, H, I, L, M, N, O, R, S, X, इत्यादी लेटर से बनेगी, उन से भी का हमें ध्यान दखना है कि उन से पहले N article का प्रियोग होगा, Next, Example, Yesterday I saw – One-eyed beggar near my house, again One-eyed beggar, इसमें हमें देखना है One-eyed को, हमें One के initial sound यानि की O को notice करना है, यहाँ पे O एक over letter जरूर है, लेकिन जब हम word को बोलते हैं तो यह बनता है One, वे एक वेंजन ध्वनी हैं, इसलिए हम इसके आगे A article का प्रियोग करेंगे, A और N की doubt को और अच्छे से clear करने के लिए आईए हम कुछ और example भी कर लेते हैं, He has dash unique voice, बच्चों यहाँ पर notice किजिए कि voice एक abstract noun है, मैंने आपको कहा था कि article का प्रियोग common, countable, single noun की आगे ही होता है, लेकिन यहाँ पर voice को एक common noun की तरह हम treat कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है type of voices की, तो हम यहाँ पर इसको common noun मानेंगे, next, हमें अब article unique से आगे लगाना है, unique के लिए हम unique के initial sound को देखेंगे, you, you वैसे तो एक vowel letter है, a, e, i, o, you में से एक, लेकिन यहाँ पर you, यह वयंजन्द होने को produce कर रहा है, इसलिए इसके आगे a article लगेगा, next, he is unique, यहाँ पर बताईए बचो क्या article लगेगा, अगर आप कह रहे हैं a, तो हो गलत है, again, he is unique, unique अकेला adjective है, इसके साथ कोई भी noun न नहीं कर रहा है, किसी भी अकेले adjective के आगे कोई भी article नहीं लगता है, सिर्फ उसी case में article लगेगा, जब adjective अपने साथ में एक noun को carry करे, next, रवी is dash very honest person, again, यहाँ पर हमी very से पहले article का प्रियोग करना है, लेकिन यह article हम person के लिए प्रियूक्त कर रहे हैं, व, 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 एक वें जंधवनी हैं, तो इसके आगे ए आर्टिकल लगेगा, रवी is very honest, यहाँ पर देखिए, क्या हम article लगाएं, बिर्खुल सही, कोई article नहीं लगेगा, क्योंकि very honest, रवी पहुत इमानदार है, लेकिन इमानदार के साथ किसी भी noun का प्रियोग नहीं हो रहा है, अपने साथ कि किसी भी noun को क्यारिव नहीं कर रहा है, इसलिए इसके आगे किसी भी article का प्रियोग नहीं होगा, next, my sister gave me dash umbrella, again, umbrella के initial sound को देखिए, यह एक vowel sound है, तो हम इसके आगे an article का प्रियोग करेंगे, and last example, dash apple dash day keeps the doctor away, apple, an apple a day, apple एक vowel sound है, d एक consonant sound है, इसलिए d के आगे a और apple से पहले an article का प्रियोग होगा, तो बच्चों हमें दो बाते ध्यान रखनी है, एक तो consonant sound से पहले हमें a article का प्रियोग करना है, और vowel sound से पहले an article का, दूसरी बात हमें यह देखनी है, कि हमें article सिरफ और सिरफ noun के लिए लगाना है, अगर noun से पहले adjective है, तो हम adjective के initial sound को देखते हुए a और n को decide कर सकते हैं, लेकिन adjective के बाद में noun का होना compulsory है, अकेले adjective के आगे किसी भी article का प्रियोग नहीं होगा, अगर होता है तो वो सिर्फ और सिर्फ special cases में होता है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी, आईए अब हम जानते हैं कि indefinite articles और definite articles में अंतर क्या है, point one, use for common nouns only, common nouns, ये केवल common nouns के लिए प्रियोग में लाए जाते हैं, indefinite articles सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ common noun के लिए common noun से पहले प्रियोगत होते हैं, for example, I need a pen, मुझे एक pen चाहिए, यहाँ पर pen एक common noun है, और उससे पहले a article का प्रियोग करेंगे, His village is situated on the bank of a river, again, river is a common noun, the article यानि की definite article, used before common and proper noun, both, such as, कालिदास is the Shakespeare of India, तो बचो धोड़ा ध्यान दे, कि कालिदास को Shakespeare कहा गया है, हम किसी भी एक नाम के व्यक्ति को दूसरी व्यक्ति का नाम नहीं दे सकते हैं, केवल संघ्या दे सकते हैं, Shakespeare एक proper noun है, और Shakespeare की संघ्या कालिदास को दी गई है, इसे लिए Shakespeare के आगे दा आर्टिकल लगा है, The cow is a useful animal, यहाँ पे cow एक common noun है, लेकिन इस से पहले दा आर्टिकल का प्रियोग हुआ है, क्योंकि cow common noun को यहाँ पर अपनी पूरी जाती का representative माना गया है, यह पूरी जाती को represent कर रही है कि cow एक useful animal है, Used before only countable nouns, यह cable countable nouns के आगे ही प्रियुक्त होते हैं, जैसे a river, a planet, a train, a girl, an apple, an inkpot, definite article, Used before the specific, unique objects, before the names of rivers, oceans, continents, publications, etc. इवन यहाँ पर हम magazines के name, newspapers के name भी include कर सकते हैं, Specific or unique names के पहले the article का प्रियुग होता है, और साथ ही साथ इस category में हम historical buildings, historical places को भी डाल सकते हैं, The Ganga, The Sun, The World, The Pacific Ocean, तो इस परकार जितने भी दुनिया में special objects है, unique पहचान रखने वाले objects हैं, उन सभी के नाम के आगे the article का प्रियुग होता है, इस category में हम airlines को, roadways को, waterways को भी डाल सकते हैं, जैसे the Indian airlines, the Haryana roadways, etc. Point No.3, Use the first time we introduce a thing, जब हम किसी वस्तु को, किसी भी common, countable, single noun को first time introduce करेंगे, तो indefinite article, A, A, N का प्रियुग होगा, लेकिन when we mention the object, यानि कि अगर हम उसी object को दुबारा repeat करेंगे, दुबारा use करेंगे, तो उसके आगे indefinite article नहीं, बलकि definite article का प्रियुग होगा, जैसे कि, the letter was addressed to God, हमने यहाँ पे example लिया, Lancho wrote a letter, Lancho ने एक पत्र लिका, तो हमने यहाँ पे indefinite article, A का प्रियुग किया, लेकिन अगर हमने उसी letter का दुबारा से अगले sentence में यूज किया, तो हम उसी common noun के आगे the article का प्रियुग करेंगे, जैसे, the letter was addressed to God, वो letter God को address किया गया था, जैसे कोई भी कहानी होती है, हम कहते हैं, one day I saw a lion, the lion was very angry, बच्चों नोटिस कीजिए, first sentence में मैंने कहा, one day I saw a lion, मैंने एक शेर को देखा, the lion was big in size, वो lion size में big था, तो first time मैंने किसी भी एक lion को देखा, लेकिन second line में मैं उसी lion का जिकर कर रही हूँ, तो उस line के लिए हम the article का प्रियुग करेंगे, नेक्स्ट, use only with the single noun, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये केवर common countable single nouns के लिए ही प्रियुक्त होते हैं, तो ये common noun की singularity को बताने के लिए प्रियुक्त होते हैं, जैसे we have a dog as pet, हमारे पास pet के रूप में एक कुटा है, यानि कि हम यह singularity बता रहे हैं कि एक dog है, they bought a new car, उन्होंने एक नई कार खरी दी, यहाँ पे हम एक कार के बात कर रहे हैं, उसने ब्रेकफास्ट में एक एग खाया, definite article the, used before both single and plural nouns, जबकि definite article का प्रियोग single और plural noun दोनों के लिए ही हो सकता है, यहाँ पर हमने dog से पहले दा आर्टिकल का प्रियोग किया, यहाँ पर डोग पूरी race को represent कर रहा है कि डोग इस परकार की एनिमल होते हैं, नेक्स्ट, the dogs were really very dangerous, वो dogs वास्तों में बहुत ही कतरनाक थे, यहाँ पी हमने dogs के साथ दाका प्रियोग किया है, हमने इन dogs का पहले जिकर किया, अब दुबारा से हम उनको mention करना चाह रहे हैं किसी भी sentence में, तो हम उनके आगे दाका प्रियोग करेंगे, लेकिन देखने वाली बात यह है कि अगर यह single होता तो भी हम दाका प्रियोग कर सकते थे, और यह plural है तो भी हमने दाका प्रियोग किया है, नेक्स्ट, used to indicate one of a group, कि आप किसी category type से belong करते हैं, वो उन लोगों में से एक है जो dance करती है, या जो dancers है उस category से वो belong करती है, मेरे फादर उन लोगों में से एक है जो honest होते हैं, used before certain adjectives to give a plural meaning, तो बच्चों यह बात मैंने आपको भी कही थी पहले, कि objectives के आगे किसी भी article का प्रियोग नहीं होता, अगर होता है, तो सिरफ the article का प्रियोग वो भी special cases में, तो यहाँ पे मैं आपको यह clear कर दूँ, कि हम किसी भी single adjective के आगे article का प्रियोग नहीं होता है, तो केवल और केवल definite article का प्रियोग वो भी तब, जब वो adjective भले ही noun को carry ना करें, लेकिन उस noun की meaning को अपने साथ ही show करें, जैसे the rich means the rich people, जब किसी adjective के आगे the article का प्रियोग हो जाता है, जैसे कि rich के आगे हमने the article का प्रियोग किया है, तो वो adjective का meaning ही नहीं देता, बलकि अपने साथ आने वाले noun के meaning को भी अपने meaning में शामिल कर लेता है, तो the article का प्रियोग ordinals के पहले भी किया जाता है, जब हम order को परदर्शित करें, first, second, third, आप position शो करना चाहते हैं, तो जब भी आप ordinals का प्रियोग करेंगे, first, second, third, sixth, seventh, eighth, whatever with the order, आपको the article का प्रियोग करना होगा, point number seven, used before superlatives, yes, adjectives की तीन डिगरी होती हैं बचो, positive, comparative and superlative, जैसे good, better, best, large, larger, largest, कहीं भी किसी भी वाक्य में हम superlative डिगरी का प्रियोग करेंगे, तो उसके पहले necessarily आपको the article का प्रियोग करना होगा, such as the largest, the finest, तो बच्चों ये था indefinite और definite article के बीच का अंतर, और बच्चों, आप समझ गए होंगे कि भाई और बहनों की capacities का दायरा कितना है, बहनों का दायरा comparatively कम है, जबकि भाई का दायरा चादा है, और उसकी responsibilities भी चादा है, hope कि आपको समझ में आ गया होगा, आईए, अब हम जानते हैं किन-किन cases में no article का प्रियोग होता है, यानि कि किसी भी article का प्रियोग नहीं होता है, first of all, to talk about thing in journal, जिए हम किसी वस्तो का जनल तरीके से प्रियोग करें, जिसे milk is good for you, दूद आपके लिए अच्छा है, या हम milk को generally प्रियोग कर रहे हैं, second बात, milk एक material noun है, material होता है पधार्थ, so पधार्थ के तीन रूप होते हैं, solid, liquid, gas, और तीनों ही रूप में material noun के आगे किसी भी article का प्रियोग नहीं होगा, होगा तो सिर्फ और सिर्फ special cases में दा का प्रियोग, next, before the name of a language, subject, days, and months, किसी भी भाशा के नाम के आगे, विशे के नाम के आगे, दिन और महीनों के नाम के आगे, किसी भी article का प्रियोग नहीं होगा, before the names of countries, such as Japan, France, Italy, etc, except the UK and the USA, यहां किसी भी देश के नाम के आगे, किसी भी article का प्रियोग नहीं होता है, लेकिन UK, USA, UAE, जो Union of States से बने हैं, उन्हीं के नाम के आगे, दा आर्टिकल का प्रियोग होता है, जैसे the United Kingdom, और the United States of America, Next, to talk about sports and games, यानि कि games और sports के आगे भी किसी भी आर्टिकल का प्रियोग नहीं होगा, Example, let's go and play basketball, before the names of meals, जैसे breakfast, dinner, lunch, but, when we talk about special dinner, special meals, जैसे we enjoyed the dinner last night, हमने पिछली रात वाले dinner को enjoy किया, जब हम ये mention करना चाहते हैं कि dinner कोन सा है, lunch कोन सा है, breakfast कोन सा है, किसने दिया, कहां खाया, इस तरी किसी special cases है, तब हम उसके आगे दा आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, before noun plus number, अगर noun की साथ नमबर है, तो भी उसके आगे किसी भी आर्टिकल का प्रियोग नहीं होगा, आर्टिकल का प्रियोग कहां कहां होता है, और कहां कहां नहीं होता है, किन किन केसी में होता है, तो इस concept को अच्छे से clear करने के लिए अब हम बढ़ते हैं exercise section की तरफ, worksheet 1, she returned after half dash r, अब यहां पे किस आर्टिकल का प्रियोग होगा, let's see, r, r में h, s silent है, और r दवनी से शुरू हो रहा है, तो यहां पे n आर्टिकल का प्रियोग होगा, next, there is dash institution for dash blinds in this city, institution का first letter देखिए, e, यानि कि vowel sound, तो यहां पे हम n आर्टिकल लगाएंगे, और dash blinds, again, blind is an adjective, but blinds, यानि कि यह पूरा section जो blind है, blind people है, यह blind people को represent कर रहा है, तो हम इसके आगे the आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, next, this book won dash booker prize, यहां पे यह proper noun है, booker prize, prize prize का नाम है, booker, लेकिन इसके नाम के आगे हम the आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, next, my brother is dash SDO, here is an abbreviation, abbreviation है बच्चों आपके सामने, आप first letter को देखिए, S, next में भी abbreviation है, Mr. Gupta is MLA, अब हम इनके आगिस आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, N, S, D, O, क्योंकि S को प्रनाउंस करते वक्त, A, धुएनी पहले आती है, same in case of M, तो N आर्टिकल, next देखिए, Mr. Gupta is dash MLA of Hisarcity, अब यहाँ पे क्या करेंगे, बताईए क्या N आर्टिकल आएगा, यह दा आर्टिकल आएगा, तो बच्चों मैं आपको बता दू, यहाँ पे दा आर्टिकल का प्रियोग होगा, क्योंकि यहाँ पे यह special के से कि आप MLA कहा के हैं, Hisarcity के, एक particular विशे स्थान से आप बिलोग करते हैं, तो आप यहाँ पे दा आर्टिकल लगाएंगे, अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, वैसे तो कैमल करद होने से शुरू होता है, जो विए जंद होनी है, लेकिन यहाँ पे कैमल पूरी कैमल जाती को रिपर्जेंट कर रहा है, जैसे हमने कहा था, the dog is a faithful animal, the cow is a useful animal, same way, कैमल भी यहाँ पूरी जाती के गुण को दर्शा रहा है, तो अब यहाँ पे हम दा आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, और ship of the desert, कैमल शिप नहीं होता है, यह हमें भी पता है, लेकिन कैमल को एक संघ्या दे गई है, और जब भी हम किसी को किसी का पद नाम देंगे, या कोई संघ्या देंगे, तो उसके आगे भी दैर आर्टिकल का प्रियोग होगा, नेक्स्ट वरक्षिट नमबर टू, मैं एक जू में गया, यानि एन इजू, कोई special जू नहीं था, एक जू में गया, आई साट डैश एलिफेंट दियर, एलिफेंट को देखेंगे, यहाँ पर ए धोनी है, एलिफेंट तो यहाँ पर एन आर्टिकल आएगा, नेक्स्ट, रवीज फादर इस डैश इलेक्टरिशियन, अगेन ए धोनी है, वोवल धोनी है, तो हम यहाँ पर लगाएंगे एन आर्टिकल, इस मदर वरक्स इन डैश, बताएए बच्चों क्या आएगा, ब एक वेंजन धोनी है, तो हम क्या लगाएं, जब हम किसी भी चीज़ का रेट मेंशन कर रहे होते हैं, भी इस रेट में इस दर से मिलता है रेट, तो हम उसके आगे ए लगाते हैं, ट्वन्टी रुपेज आ किलो, डैश गोल्ड इस डैश प्रिशिस मेटल, अब आप बताएं बच्चो, कि इसमें हम किस आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, गोल्ड से पहले, नो आर्टिकल, because gold is a material, material noun, next, प्रिशिस मेटल, यह हम कह रहे हैं कि वो एक प्रिशिस मेटल है, मेटल नाउन है, प्रिशिस अजेक्टिव है, प्रद्वनी से पहले हम आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, तो यह ए आएगा, next, गोल्ड फाउंड इन करनाटिका माइन्स, इस ओफ हाई क्वालिटी, अब हम यहाँ पे क्या करें, गोल्ड तो यहाँ पे भी material noun है, but, डिस इस अ स्पेशल केस, कि कौन सा गोल्ड, found in करनाटिका माइन्स, तो अब यहाँ पे हम दा आर्टिकल का प्रियोग करेंगे, man is mortal, यह जर्नलाइज हुआ है केस, तो यहाँ पे हम कोई आर्टिकल का प्रियोग नहीं करेंगे, किसी भी आर्टिकल का प्रियोग नहीं करेंगे, next, हम क्या करेंगे definite article the my father is डेश डेरेक्टर ओफ दा सोशल वेलफेर कमेटी ये दि हम एक इंसान को दूसरे इंसान का नाम देते हैं या एक इंसान को कोई भी हम पद संग्या देते हैं जैसे कि डेरेक्टर जोइन सेक्रेटरी प्रिंसिपल हेड मास्टर कुछ भी अगर हम किसी पद के बारें बात करते हैं तो भी हमें the article लगाना होता है यानि कि definite rena usually sits on dash first bench again first क्या है ordinal ordinal के आगे हम क्या लगाएंगे the article she always secures dash last position in her class again last क्या है ordinal तो हम क्या करेंगे the article का प्रियोग रवी is declared as dash best student of year best best क्या है superlative degree again यहाँ पे the article आएगा dash higher you go dash cooler it is अब यहाँ पे higher क्या है और cooler क्या है यह superlative degree तो नहीं है यह तो comparative degree है तो हमें क्या करना है बताएं yes मैंने कहा था कि सिरफ superlative degree के आगे the article का प्रियोग होता है लेकिन यदि एक वाक्य में दो चीजों का comparison एक साथ हो रहा हो और दोनों ही comparative degree हो दोनों parallel structures हो तो हम दोनों ही comparative degrees के पहले भी the article का प्रियोग कर सकते हैं तो हम यहां करेंगे the higher you go the cooler it is next dash more dash merrier the higher you go the cooler it is इसका मतलब क्या था कि जितना उचा जाएंगे उतनी ही ठंड होगी डैश more dash merrier जितना जादा होगा उतनी ही खुशी होगी अगेन यहां पे comparative structure है the more the merrier तो यह सभी के सभी आपके लिए definite article के special cases थे वक्षीट no.4 I saw dash one eyed man in the park यह example भी हम कर चुके हैं one व्यद होने की वज़े से हम यहां पे ए आर्टिकल का प्रियोग करेंगे have you taken lunch यहां पर simple meal की बात हो रही है कि क्या आपने lunch ले लिया है तो यहां पे जैसे मैंने आपको बताया था कि किसी भी आर्टिकल का प्रियोग नहीं होगा meals के आगे dash lunch we had yesterday was awesome अब यहां पे भी lunch है तो हमें क्या आर्टिकल लगाना है no आर्टिकल नहीं यहां पे हम लगाएंगे definite article दा वो you कि यहां पर simple meal की बात नहीं हो रही है हम यहां पहले ले ले चुके किसी एक lunch की बात कर रहे हैं तो वो खास हो जाता है इसलिए यहां पे हम दा लगा के इसको पूरा करेंगे सुजी इज डैश यूरॉपियन ए एक वोवर लेटर है बट इट गिवस यह द्वनी मिन्स यह एक वियंजन द्वनी दे रहा है तो हम यहां पे ए लगाएंगे नेशनलिटी से पहले हम इंडेफिनेट आर्टिकल का प्रियोग कर सकते हैं शी गेव हमें special cases में हमेशा दा आर्टिकल का प्रियोग करना होता है ऐसे relative closes के अंदर हमें हमेशा दा आर्टिकल का प्रियोग करना होता है I like dash milk very much यहां पर again material noun है तो कोई आर्टिकल नहीं आएगा dash milk in jug is not fit for drinking वो milk जो जग में है वो पीने के लिए ठीक नहीं है अगेन यहां पर दा आर्टिकल आएगा क्योंकि हमें बताना है कि milk कौन सा है dash ताज महल is dash great historical building ताज महल एक historical place है historical place के आगे the article का definite article का प्रियोग होता है is dash great historical building तो यहां पर हमें इस historical building से पहले भी article का प्रियोग करना है क्योंकि building एक common noun है countable noun है इससे पहले हमें indefinite article का प्रियोग करेंगे लेकिन great की g के sound को देखते हुए यहाँ पर great का good होनी है, good होनी, vengeance होनी है तो यहाँ पर a article का प्रियोग होगा तो बच्चों यह थी आपकी exercises, इसमें हमने almost सभी type के important examples cover कर लिये हैं hope की आपको सब कुछ अच्छे से clear हो गया होगा all the best